असलालेकूम एवरिवन मैं आपके साथ मजूद हूँ महमन तवस्थाओं गफवार आपके अपने यूट्यूब चैनल MTG कंसल्टन पे जी तो डियो विवर्स जैसे के आप तमाम स्टों को पता है नेशनल उनिवस्टी ओफ मेडिकल साइसिस नम्ज ने MDCAT NUMS 2023 की जो है वो 3 जुलाई 2023 से रिजिस्ट्रेशन ओपन कर दी है तो आप लोग अपने रिजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं 3 जुलाई 2023 से ओन वर्ड नम्ज MDCAT 2023 के लिए MBBS और BDS अड्मेशन के लिए तो आज की वीडियो में आपके साथ डेटेल से डिस्कस करेंगे कि आप ओनलेन स्टैप बाई स्टैप अपने इस्ट्रेशन किस तरी किसे करवा सकते हैं या आप ओनलेन किस तरी किसे अपलाई कर सकते हैं MDCAT NUMS 2023 के लिए लेकिन उससे पहले मैं आपको बताता चलों कि MDCAT NUMS 2023 को बर मैंने डेटेल से अपनी एक वीडियो नहीं हुई है जिसमें complete information आप तमाम स्टैप साथ शेर की गई थी MDCAT NUMS 2023 के मतलब जिसमें लिंक भी आपके साथ शेर किया था कि आप MDCAT NUMS 2023 के लिए कहां से अपलाई कर सकते हैं तो आज की वीडियो में हम step by step सीखेंगे और आपको बताएंगे किस तरीके से जो है आपके सामने शो होगा और नीचे आपको लिखाओ नदर आ रहा होगा for registration प्लीज क्लिक है तो आपने इसके उपर क्लिक करना है जैसी आप इसके उपर क्लिक करेंगे तो एक complete detail आपके सामने जो है अगर आप देखना चाहते हैं तो नीचे second option पर लिखा हुआ थी download advertisement क्लिक कर सकते हैं इसके लाव अगर आप syllabus डॉनलोड करना चाहते हैं तो syllabus for mdcat nums 2023 के से आप नीचे जहां पर लिखा हुआ थी to download syllabus for mdcat nums 2023 क्लिक है तो यहां से आप क्लिक क्लिक करके तो नम्स mdcat 2023 का syllabus भी download कर सकते हैं लेकिन अभी हम क्योंके apply का procedure आपके साथ share करने जा रहे हैं तो आपने to apply online for mdcat nums 2023 क्लिक है के ओपर क्लिक करने हैं जैसी आप इसके ओपर क्लिक करेंगे तो एक इस्तां का interface आपके सामने show कर दिया जाएगा जिसमें वो आपको login की information दे रहे हैं लेकिन आप इसके ओपर क्लिक करेंगे तो एक इस्तां का interface आपके सामने show होगा जिसमें वो आपसे कह रहा है कि आप अपना cnac या बेफार्म के जरी रिजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं या passport number के जरी भी आप अपनी registration करवा सकते हैं तो mostly पक्स्तानी जितने भी student हैं वो cnac या पर आपको रिजिस्ट्रेशन करने का तरीका बताने जा रहा हूं तो सबसे पहले आपने अपना cnac या बेफार्म नमबर यहां पर लिखना है उसके बाद आपने अपने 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 एंटर करना है थर्ड नमबर पर आपने एमेल आईडी जो है यूनिक इमेल आईडी आपने यहां पर एंटर करनी है फॉर्थ नमबर पर आपने अपना पास्वर्ड जो है कम असकम six digit का आपने यहां पर एंटर करना है और फिर confirm पासवर्ड में दबारा से वही पासवर्ड आप लोगों ने एंटर करना है और उपर एक capture code आपको लिखा हूँ नजर आ रहा है तो सबसे उपर आपको student ID लिखी नजर आएगी और साथ में student name लिखा हुआ right side पे नजर आ रहा होगा तो यहां पर फोर step आपके सामने है step one step two step three and step four तो हम step by step देखते हैं कि हम इन steps को कैसे complete कर सकते हैं तो पहले step के अंदर आपने अपनी तस्वीर upload करनी है upload student photograph वाले portion में आ आपने अपनी photo select करनी है और further उसको upload कर देना है और कम असको वह one mb की होनी चाहिए और jpg farm में होनी चाहिए तो आप उसको upload कर देंगे उसके बाद next आपने अपना cnac की front side जो है वह आपने upload करनी है cnac या bay farm की तो याद रखें अगर आप bay farm कर रहे हैं तो वह बिल्कुल clear चाहिए ताके पढ़ा जा सके आपका cnac number क्या है और अगर आप अपना cnac की तस्वीर upload कर रहे हैं तो वह बिल्कुल clear उन चाहिए ताके वह पढ़ी जा सके तो वह एक mb की कम असकम तस्वीर उन चाहिए और वह भी आप choose file करके और उसे भी upload कर देंगे जैसे आप उसे upload क चाहिए तो next step आपके सामने show हो जाएगा जिसमें वह आपको student का name show करेगा जो आपने register करते हुए लिखा था उसके बाद student का cnac number आपको show हो जाएगा जो आपने खुद को register करते हुए यहाँ पे enter किया था उसके बाद वह आपसे कहेगा कि अपनी date of birth एंटर करें उसके बा यहाँ पर आपकी लिखी आपको मिल जाएगी क्योंकि आपने register करते हुए यहाँ पर email id लिखी थी next आपने province of student क्या है वो आपने अपना select करना है डोमिशेल आफ student आपने अपना select करना है उसके बाद city of residence student की क्या है वो आपने अपनी select करनी है फिर उसके बाद आप पकिस्त या आपके college का क्या name है या अपने intermediate कहां से clear किया वो आपने college का name यहाँ पर enter करना है उसके बाद आपने अपना postal address यहाँ पर enter करना है पोस्टल अड्रेस आपका जो permanent address है वो आपने यहाँ पर enter करना है जब आप इतना enter कर लेंगे उसके बाद next step आपके सामने show कर दिया या कोई और country है तो आप इसमें option में अगर आपकी US है या कोई और country है तो भी आप select कर सकते हैं लेकिन अगर आप पकिस्तनी student है तो आप यहाँ पर पकिस्तनी ही select करेंगे next आप से वो पूछेगा कि आपका test province या region कौन सी है तो आपकी दारी बात पंजाब है तो पंजाब अगर आप किसी और सुबह से हैं तो आप वो सुबह यहां पर select कर लेंगे next city में आपने जो जिस city में हैं अगर वहां पर center बनता है नमच्ट तो आप वह city select कर लेंगे अगर नहीं तो आपके nearest city होगी जहां पर center बनता है वो select कर लेंगे second preference के अंदर फिर आप से test center के बारे म पूछ पहले में फिर पकिस्तान आएगा दूसरे में पंजाब आएगा पिर अगर आप के निरस जो सिटी है जहां पर नम्स का टेस्ट हो रहा है तो सेके नंबर पर आप वह सिटी सेलेक्ट करेंगे जैसे मैंने लहुर और रावल पिंडी सेलेक्ट किया हुआ है तो फिर आपको नदर आ रही है प्रिवी ओफ प्रोफाइल एंड डॉनलोड सेलान के ओपर आप लोगों ने क्लिक करना है जैसे आप इसको पर क्लिक करेंगे तो आपने जो अपना फार्म पील किया है वह सारकसार आपके सामने वह शो कर देगा आपने इसको अच्छे से रीट कर ल अपने जो इंफरमेशन एंटर की है वह बिल्कुल टीक की है तो यहाँ पर आपने टिक लगा देना है जैसे आप इसके ओपर टिक लगाएंगे तो फर्दर वह आप से जो है वह कहेगा के प्लीज क्लिक है टू डॉनलोड फी चलान कर सकते हैं तो आपने इसके ओपर क्लिक करके अपना जलान यहाँ डॉनलोड कर लें और उसे बैंक में पे करने के बाद दबार जो है वो Nums MDCAT 223 की registration almost complete हो चुई है अब आपने एक दफा फिर से अपने सारे farm को preview कर लेना है कि कहीं पर आपने कि mistake तो नहीं की गलत information तो enter नहीं कर ली क्योंकि आगे आपका step है final submission application जैसी आपने final submission application कर देना है उसके बाद आप अपने जो है farm को edit नहीं कर सकते तो आपने एक दफा अपने farm को preview करने के बाद जो है final submission application के ऊपर जो है वो click कर देना है जैसी आप final submission application के ऊपर click करेंगे तो वो आपको लिखा हुआ बता भी देगा जो और application has been submitted successfully क्या आपकी application successfully submitted हो चुकी या red color में client लिकी हुई आपको दिखा देगा इसके बाद आपके पास अपनी application edit करने की option मजूद नहीं होगी तो यह तो dear पूरा procedure था आपके पास nums mdcat 2023 में आप किस तरीके से only apply कर सकते हैं further जितनी भी updates है role numbers लेप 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 पर फिर एंटर करना है और password एंटर करना है और capture code जो पर लिखा हुआ नदर आ रहा है वो एंटर करके login करके आप अपनी तमाम information यहां से दवारा से check भी कर सकते हैं और अपना page चलान भी upload कर सकते हैं और further अपनी role number slip भी आप यहां से चेक कर सकते हैं और further आपका जो role tag वो भी आप इसी portal के जरीए जो है इसी link के जरीए जो है वो अपना check कर सकते हैं तो यह तो आज की video में हमें detail से आपको बता दिया है कि आप online numbers mdcat 123 के अंदर कैसे apply कर सकते हैं इसका step by step आपके साथ share कर दिया है अमीदा के दियो सुना आपको हमारे informative channel के ओपर जो है यह videos पसंद आ रही होंगी अगर आपको हमारे channel के ओपर videos पसंद आ रही हैं तो मेरे channel को like कर लिजेगा subscribe कर लिजेगा और अपने बाकिए friend के साथ भी share कर लिजेगा thank you so much allahafiz